जय क्षत्रिय। मैं ठाकुर युवराज सिंह आलोक। मैं अपने पिता को आदर्श मानता हूँ, ठाकुर प्रेमपाल सिंह एडवोकेट। हालाँकि महाराणा प्रताप, पृथ्वीराज चौहान सब आदर्श हैं, लेकिन पिता खाली मेरे पिता ही नहीं थे, और इसी वजह से नहीं कह रहा कि मेरे पिता थे, वो सब कुछ थे। Topper Lucknow university, gold medalist Lucknow university, president Lucknow university. और ये मनमोहन सिंह, पी चिदम्बरम, सलमान खुर्शीद, अखिलेश जी, ये वो सारे जो पढ़ के आए हैं ना, बड़ी बड़ी सब ब्राह्मण स्वामी बातें करते हैं कि हम वहाँ से पढ़ के आए हैं एब्रॉड से। मेरे फादर ने कैम्ब्रिज में लॉ पढ़ाया, रिसर्च स्कॉलर, और डॉक्टर राम मनोहर लोहिया के बड़े करीबी रहे। आचार्य नरेंद्र देव वाइस चांसलर थे जब मेरे फादर पढ़ते थे लखनऊ में। तो आजकल के युवाओं को भी मैं कहना चाहता हूँ कि अपने पिता की छाप संस्कारों में ज़रूर आती है, और मेरे अंदर मेरे बाप का डीएनए है और कई पीढ़ियों का है, वो कहीं जाएगा नहीं। मेरे फादर ने सिद्धांतों की राजनीति की, अवसरवादिता उनके आसपास कहीं भी नहीं थी। मेरे फादर टिकट देने वालों में थे, दिल्ली में रणनीति बनाने वालों में थे, कभी टिकट ली नहीं, देने वालों में रहे हमेशा। चंद्रशेखर जी के बड़े करीबी रहे। और हिंदुस्तान क्या, दुनिया के जो टॉप के वकील हैं, राम जेठमलानी जो अब नहीं रहे, राम जेठमलानी को भी डाउन किया मेरे फादर ने। Three south avenue lane Chandrashekhar ji जब प्रधानमंत्री थे तो राम जेठमलानी वहाँ पे सत्याग्रह कर रहे थे, वो कह रहे मैं सत्याग्रह कर रहा हूँ। मेरे फादर ने उनको बोला कि वकील साहब, आप सत्याग्रह नहीं कर रहे, आप दुराग्रह कर रहे हैं, और दुराग्रह आप जानते नहीं हैं क्योंकि कानून की किसी किताब में लिखा हुआ नहीं है। खैर, निरुत्तर हो गए, उन पर जवाब नहीं था। मेरे फादर ने अस्सी के दशक में आ, शंकराचार्य आए थे मठाधीश साउथ के बुलंदशहर में। आत्माओं के ऊपर क्वेश्चन था कि क्या आत्माओं की संख्या घटती है या बढ़ती है। पहले झड़ी लगा दी शंकराचार्य ने मेरे फादर से क्वेश्चन करने के लिए, मेरे फादर आंसर देते गए, और जरा सा मेरे फादर बोले शंकराचार्य जी अगला क्वेश्चन शुरू कर दें। और जब मेरे फादर ने क्वेश्चन की झड़ी शुरू की ना, तो आत्मा वाले क्वेश्चन पर निरुत्तर हो गए थे शंकराचार्य जी मठाधीश। तो क्यों ना मैं अपने बाप को मानूं। और आजकल की जो भी जनरेशन है, मैं उसको कहूँगा कि अपने पिता के आदर्शों पर चाहें चलें। और मुझे इस पूरे दुनिया में, ब्रह्मांड में अपने बाप के मुकाबले कोई लगा नहीं, किसी के ऊपर मेरा इम्प्रेशन पड़ा नहीं, किसी से मैं अभी तक इस समय तक प्रभावित हुआ नहीं।
अब पिताश्री नहीं है, लेकिन उनका आशीर्वाद मेरे साथ है। मैं उनके पद चिन्हों पर चलने की कोशिश कर रहा हूँ। मैं उनका अंश मात्र भी नहीं हूँ, लेकिन शायद मैं दस परसेंट उनके पद चिन्हों पर चल पाऊँ तो अपने को बड़ा सौभाग्यशाली समझूँगा। तो मैं सभी युवाओं से अपील करता हूँ कि सिद्धांतों से कभी समझौता ना करें, तलवे चाटी ना करें, चमचागिरी ना करें। ऊपर जाने के लिए हो सकता है ज़्यादा टाइम लग जाएगा, अधिक टाइम लगेगा, लेकिन अपना ज़मीर खुददारी वजूद के साथ चलेंगे ना, अपने को गिरा के आगे ना बढ़े। ऐसे में करता होता मैं अभी तक कहाँ से कहाँ पहुँच गया होता। टाइम लगे लगता रहे। राजा भैया को सलाम करता हूँ, राजा भैया को मानता हूँ, वो संरक्षक हैं हमारे। ठाकुर युवराज आलोक यूथ ब्रिगेड के वो संरक्षक हैं। बाकी स्वाभिमान ट्रस्ट चला रहा हूँ, क्षत्रिय सेना चला रहा हूँ। सभी युवा साथियों से चाहता हूँ कि मेरे साथ जुड़ें, दल बल के साथ जुड़ें। मैं आधी रात उनके साथ खड़ा रहूँगा। और क्षेत्र की जो भी समस्याएँ हैं, आजकल नेताओं ने क्या कर दिया है ना, हर पार्टी को, हर दल को, हर झंडे को अपने श्रृंगार का साधन समझ लिया है, उसके माध्यम से अपने को सजाते हैं। जबकि जनता है ये, जनता है श्रृंगार का साधन। तो मैं सबसे अपील करूँगा अपने साथियों से, भाइयों से कि मेरे साथ आएँ, राजा भैया के साथ आएँ और दल बल के साथ आगे बढ़ें और क्षेत्र की जो भी समस्याएँ हैं, भ्रष्टाचार है या पॉल्यूशन है, जो मर्जी हैं, सबको हम मिलके ठीक करेंगे, सही करेंगे। और जो ये नेता झूठ बोलते हैं ना, ये खाली झूठ नहीं बोलते, झूठ बोले समझा जाए झूठ बोल रहा है, एक बंदा सो रहा है समझा जाए सो, सो रहा है, एक बंदा अंधा समझा जाए अंधा है, आधा झूठ बोलते हैं, आधे अंधे हैं आधे दिख रहा है इनको, आधे सो रहे हैं आधे जग रहे हैं। इनके बहरूपेपन को ख़त्म करके रख देना है। बस आप लोगों का साथ चाहिए, आप हमारे साथ आइए और जिंदाबाद तरीके से आइए। बहुत बहुत धन्यवाद। जय क्षत्रिय, जय श्री राम।
Jkk News की और ताज़ा खबरों के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बने रहे हमारे साथ, देखते रहें Jkk News.